Hey guys, welcome back to the channel. So guys, ये है OnePlus Nord 3. इसे में यूज़ कर रहे हूँ पिछले एक हफते से. काफी अच्छा स्मार्टफोन है. मैं पहले यूज़ करती थी Samsung Galaxy S22 Ultra. और मैंने ये फोन जब पर्चेस किया, मेरे पास आया 15th जुलाई को. उसे दिन से मैंने ये फोन को यूज़ करना और अब तक का मेरा experience इसके साथ बहुत ही अच्छा रहा है. अब सोचो में एक flagship smartphone यूज़ कर रही थी Samsung का और उसके बाद switch करना mid-range device के उपर. तो मेरा experience क्या रहा होंगा आप लोग सोच सकते हो. लेकिन मुझे बहुत ही अच्छा experience मिला है इसके साथ OnePlus Nord 3 के साथ. तो आज के इस वीडियो में मैं डीटेल में आपको information देने वाले हूँ about OnePlus Nord 3. चैनल पर नहीं हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले ना. ऐसे ही वीडियो में बनाती रहते हूँ. तो चलो बढ़ते हैं वीडियो में. Well, सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पर price के बारे में बात करें तो यहाँ पर 8128GB मैंने purchase किया है और इसकी price है 34,000 रुपीज. और मैं आपको बता दू अगर आप यह phone को pre booking करते हो Amazon पर या फिर offline store के उपर तो आपको इसके साथ कुछ ना कुछ gift मिलता है. Like OnePlus Nord C3 Lite के साथ OnePlus Buds CE फ्री मिले थे और इस phone के साथ याने के Nord 3 के साथ OnePlus Nord Buds जिसकी price है कर लेना है 2000 रुपीज पे करके और इसके बाद आपको free gift भी मिल जाता है. तो मेरे खाल से अगर आप phone का video बगेरा देख लो सबसे पहले review बगेरा और उसके बाद अगर आपको वाकई में phone पसंद आता हो तो आपको pre booking करके यह gift जोए वो भी जरूर लेना ही चाहिए. तो यहां बर सबसे पहले में अगर आपको इसका design बताओं तो मुझे काफी अच्छा लगा. ऐसा नहीं है कि यह phone का पहला design है OnePlus की तरफ से. अभी हाल फिलाल जो Nord C3 Lite लाइट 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 हुआ था उसका भी design करीब सेम ही है इसके साथ लेकिन यह जादा boxy design है, square design काफी है यहां पर मतलब gripping वगरा काफी सही सही है यहां पर इसके साथ feel होता है और no doubt यह phone बहुत ही जादा premium है यहां पर back side में इसका जो यह design है, back side काफी अच्छा है यहां पर थोड़ा सा sleepy है, glossy है लेकिन बहुत ही सही यहां पर इसका in hand feeling है साथ में phone काफी जादा lightweight है यहां पर इ यूज करना और इसके बाद यहां पर न गाइस उपर की दरफ आपको IR remote भी मिल जाता है, तो IR blaster दे दिया है, दो mics यहां पर दिये, Dolby Atmos का भी support करता है, यहां पर secondary microphone मिलता है उपर की side, साथ में in display fingerprint scanner मिलता है, जो वाके ही में बहुत ही quick यहां पर responsive है, काफी अच्छा यहा कर मिलता है, और unfortunately यहां पर आपको memory card expand करने का option नहीं मिलता है, यहां पर dual SIM up लगा सकते हूँ, लेकिन memory card लगाने का option नहीं मिलता है, तो आप long term के लिए use करना चाहते हो, तो आपको इसके 256 GB variant के साथ जाना चाहिए, क्योंकि यहां पर 128 GB जोए वो थोड़ा सा कम हो जाता है, long term uses में, so no doubt मुझे इसका design बहुत ही अच्छा लगा, बहुत ही सही लगा, उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं, इसके साथ जो processor है, chipset है, उसके बार में बात की जाए, तो यहां पर आपको mediadic diamond city 9000 chipset देखने को मिलता है, जो बहुत ही powerful chipset है, और साथ में यहां पर मैं इसके साथ जो speaker है, उसका बे output काफी सही है, haptic इसके अंदर काफी अच्छे दिये हुए, जिसके चलते game खिलते time या फिर typing करते time आपको बहुत ही अच्छा experience मिलने वाला है, definitely, और उसी के साथ अगर हम लोग बात करें, यहां पर UI के बारे में, तो यहां पर oxygen OS 13.1 मिलता है, और यहां पर मुझे इसके साथ जो feature से वो काफी अच्छे लगे, और यहां पर call recording के लिए O dialer करके OnePlus का जो application है, वो मैंने install कर लिया है, उसके बाद call recording भी आप बड़े आराम से कर सकते हो, तो यहां पर overall मेरा experience बहुत ही अच्छा रहा है, मैंने इस phone को लेकर travel भी किया है, औ और traveling के दोरान भी अगर मैं आपको बताऊं battery backup के बारे में, तो मैंने यहां पर normal use किया, camera से कुछ photos निकाले, video निकाला, फिर उसके बाद map जैसी application यूज की, फिर भी यहां पर मुझे इसके साथ one and half day का जो backup है, वो मिलाए, 5000 mAh के यहां पर इसके अंदर battery capacity मिलती है, और box के आपको cover भी इसके साथ मिल जाता है, जो कि जिसकी quality अच्छी है, decent है, और no doubt यह phone मतलब वाकई में बहुत ही सही है, साथ में सब कुछ आपको मिल जाता है box के अंदर ही, तो मतलब एक mid-range device, एक अच्छा device में इसको कहना चाते हूँ, उसके साथ यहां पर आपको 5G का experience भी का यह display के अंदर, तो इस phone के साथ मुझे कोई भी दिक्कत नहीं हुई, आउट्डोर में आप easily use क्या सकते हो, nothing phone 2 का display भी अच्छा है, लेकिन वो outdoor visibility बहुत ही कम करतीता है, specially अगर आप camera जैसी application ओपन करो, तो वो टाइम पर उसका जो brightness है, वो बहुत ही कम हो जाता है, लेकिन नौड 3 के अंदर आपको यसी कोई दिक्कत नहीं होने वाले, यहाँ पर आपको बेजल्स तो मानो है ही नहीं डिस्पले के अंदर, फिर आप 6.7 इंच का Full HD प्लस Super AMOLED डिस्पले मिलता है, with 120Hz refresh rate, जहाँ पर मैं जैसे कि मैंने कहार बेजल्स तो है ही नहीं, तो आपको यह इसका डिस्पले मुझे बहुत ही अच्छा लगा, सेंटर में पंचोल कटाउट है कामेरा के लिए, जहाँ पर 16MP का कामेरा है, और कामेरा की बात की जाए तो यहाँ पर 15MP का प्राइमरी कामेरा दिया हुआ है, 8MP का इल्टरा वाइड और 2MP का मैक्रो लेंस, यहाँ पर कु कर सकते हो, तो यहाँ पर यह एक बहुत ही प्लस पॉइंट हो जाता है, 1MP के स्मार्टफोन के साथ, क्योंकि यहाँ पर इसके साथ जो फोटोज है, वो बहुत ही अच्छे निकल कर आते है, डेटिकेट कैमेरा रेव्यू जल्द ही आएंगा, तो उसके लिए प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ओवरूल मेरे एक्सपिरियंस की बात करूँ, तो आपको यहाँ पर एक अच्छा यू आई देखने को मिलता है, ऑक्सिजन ओस 13.1, साथ में यहाँ पर आपको चिपसेट अच्छा मिलता है, जो कि यहाँ पर रैम मैनेजमेंट वगेरा बहुत ह अच्छे से कर रहा है, यहाँ पर 8GB रैम है, 128GB स्टोरेज है लेकिन मैने खाफी सारे एप्लिकेशन ओपन करके भी रखे लेकिन फिर भी कोई भी लैग वगेरा मैने यहाँ पर फील नहीं किया, साथ में यहाँ पर एप ओपनिंग टाइम वगेरा भी सही है, कोई दिकत नह ही आने वाली आपको इस फून के साथ, इवन तो यहाँ पर आपको मिलता है 8GB तक का रैम एक्सपांशन का ओप्शन लेकिन मैने अभी तक कुछ भी रैम जोए वो एक्सपांड नहीं किया है, 8GB रैम ही मेरे लिए शेफिशेंट है अभी तो, तो वैस मेरे ख्याल से यह एक स्मार्टफोन, तो यह डेफिनेटली मैं आपको रिकमेंड करते हूं, इसका डिस्प्ले काफी अच्छा है, कैमेरा मुझे स्पेशली बहुत ही अच्छा लगा और कोई भी दिकत मुझे अभी तक तो इसके साथ फील नहीं हुई, डेफिनेटली मैं इसे लॉंग टर्म तक कि लेकी की बच्छें